तो ये है यूनिट्स एंड मेज़रमेंट चैप्टर और हम कर रहे हैं लेक्चर नंबर टू। अच्छा इस लेक्चर में हम एप्लीकेशंस पढ़ पढ़ेंगे डायमेंशंस की, ठीक है? तो एप्लीकेशंस ऑफ डायमेंशन ये हमें पढ़ना है, ठीक है? तो सबसे पहली एप्लीकेशन से इसकी स्टार्ट करते हैं, ठीक है? इसकी पहली एप्लीकेशन मान लो ये है, to convert to convert one system of unit into another system, into another system of unit. ठीक, ये हमें टॉपिक करना है। तो इसको कैसे करा जाए? देखो, हमें एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में ले जाना है, तो इसको करने के लिए हमें सबसे पहले यही पढ़ना पड़ेगा सिस्टम ऑफ यूनिट कितने टाइप के होते हैं। ठीक, तो अगर मैं सिस्टम ऑफ यूनिट की बात करूं, सिस्टम ऑफ यूनिट, ठीक, तो सिस्टम ऑफ यूनिट तीन टाइप के होते हैं। ठीक है, एक होता है एम के एस सिस्टम, ठीक है, इसको एस आई सिस्टम भी माना जाता है। दूसरा होता है सी जी एस सिस्टम, ठीक, और तीसरा होता है एफ पी एस सिस्टम। अच्छा, ये एम के एस सिस्टम क्यों है, तो ये समझने के लिए बस यही देखो, इसमें जो मास है, ठीक, इसमें जो लेंथ है वो किसमें होगी, मीटर में होगी, मीटर केजी सेकंड, ठीक, और जो वेट है वो किसमें होगा, किलोग्राम में, किलोग्राम में होगा, और टाइम सेकंड में होगा। तो इसको हमने कह दिया एम के एस सिस्टम। ठीक, सी जी एस सिस्टम क्या होगा, देखो सी जी एस सिस्टम में जो लेंथ है वो डेफिनेटली सेंटीमीटर में होगी, ठीक, और जो वेट है वो ग्राम में लिया जाएगा, और जो टाइम है वो सेकंड में लिया जाएगा। तो हमारे पास ये, इसे कहते हैं हम C G S system. Now F P S system, F P S system क्या होता है, हम इसमें लेंथ को फुट में लेते हैं, ठीक, और वेट को पाउंड में लेते हैं, और सेकंड को और टाइम को सेकंड में लेते हैं। ठीक, तो ये तीन टाइप के हमारे पास सिस्टम है। तो हमें क्या करना है, एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कन्वर्ट करनी है चीज़ों को, ठीक, और यही पहली एप्लीकेशन है किसकी, एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशंस। ठीक, डायमेंशन सीखने पे हमें जो पहली चीज़ इम्पॉर्टेंट आई समझ में, वो यही आए कि एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कैसे कन्वर्ट करते हैं। मतलब एसआई सिस्टम से सीजीएस सिस्टम या एफपीएस सिस्टम में कैसे ले जाए चीज़ों को। ठीक है? तो ये तो था हमारे वो तीन सिस्टम। देखो जनरली ऐसे पूछा जाता है ना, और ये तो आपको पता भी होगा। देखो अगर मैं आपसे पूछूं वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होंगे, ठीक, तो आपका आंसर बहुत कैजुअल होगा कि ये तो हंड्रेड सेंटीमीटर होंगे। ठीक है, अगर मैं पूछूं वन किलोमीटर में कितने मीटर होंगे, तो आप बता सकते हो थाउजेंड मीटर होंगे। ठीक है, और फिर इसमें सेंटीमीटर भी बता सकते हो कि कितने सेंटीमीटर होंगे। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर, हंड्रेड, तो इसको इंटू थाउजेंड करो, इतने सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये चीज़ तो बहुत इजी हो जाती है, सही। तो इसको कन्वर्ट करना ऐसा नहीं आएगा यहाँ पर, तो इससे थोड़ा डिफिकल्ट आएगा। कैसा आएगा देखो, एम के एस सिस्टम जनरली जो बुक में गिवन है उसके उसके ऊपर क्या क्या क्वेश्चन आया हुआ है, इस तरीके से क्वेश्चन आया। देखो एम के एस सिस्टम में फोर्स को, फोर्स की ऐसा यूनिट क्या होती है, न्यूटन, और सी जी एस में इसी फोर्स की ऐसा यूनिट हो जाएगी डाइन। ठीक, तो आएगा एक न्यूटन को कन्वर्ट करो डाइन में। ठीक, एक न्यूटन में कितने डाइन होते हैं। और इसी एम के एस सिस्टम में एनर्जी को, एनर्जी को पढ़ा जाता है जूल में, जूल। ठीक, और इसको सी जी एस सिस्टम में इसी एनर्जी को पढ़ा जाता है अर्ज में, ई आर जी। ठीक, तो ऐसा आएगा एक जूल में कितने अर्ज होते हैं ये बताओ। तो ऐसे क्वेश्चन जनरली आते हैं कन्वर्जन में। ठीक है, तो कैसे कन्वर्ट करें एसआई सिस्टम से, मतलब एम के एस सिस्टम से सी जी एस सिस्टम में चीज़ों को कैसे ले जाएं, ये हमें सीखना है। ठीक है, I hope यहाँ तक समझ में आया होगा। अब जरा ध्यान से देखो, इसमें डायमेंशन का क्या रोल है, मतलब डायमेंशन कैसे एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कन्वर्ट करना सिखाता है। चलो समझते हैं। मान लो हमें एक क्वेश्चन गिवन है, ठीक, we have given a question, how many dyne in one newton, एक न्यूटन में कितने डाइन होते हैं। ठीक, अब न्यूटन है तो फोर्स होगा, तो फोर्स की एसआई यूनिट गिवन है और इसको किस में कन्वर्ट करना है, डाइन में। तो बहुत सिंपल है, देखो कैसे लिखना है इसको, इसको ऐसे लिखना है। देखो, अच्छा पहले ये बताओ क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ इस चीज़ को, कि अगर मैं एक मीटर को हंड्रेड सेंटीमीटर लिख दूँ तो क्या ये गलत है? ये गलत नहीं होगा, ठीक। और ये न्यूमेरिकल पार्ट है एन वन, ये हो जाएगा you one unit हो गई, इक्वल हो जाएगा एन टू और इसकी यूनिट हो गई you to. मतलब ये चीज़ कांस्टेंट रहनी है, है ना। तो अब मुझे कन्वर्ट करना है कि एक न्यूटन में सॉल्यूशन देखो, how many dyne in one newton, एक न्यूटन में कितने डाइन होंगे, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, न्यूटन सबसे पहले लिखो फोर्स से बिलोंग करता है, ठीक, यहाँ फोर्स है, फोर्स के बारे में बात हो रही है। तो एसआई सिस्टम में न्यूटन और सीजीएस सिस्टम में यही फोर्स होता है डाइन में, ठीक। तो अगर मैं कहूँ फोर्स की यूनिट लिखो, अभी जो मैंने यूनिट लिखना सिखाई थी ना, तो बताओ इन दोनों की यूनिट क्या होगी। इसकी यूनिट होगी न्यूटन की KG metre per second square, और सीजीएस में डाइन कितना होगा, gram centimetre per second square, ठीक है। तो अब जरा ध्यान से देखो आपको करना क्या है। क्या इसी चीज़ को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, इस चीज़ को देखो वन न्यूटन, वन न्यूटन, अच्छा newton, one newton is equal to क्या होता है, वन के जी मीटर पर सेकंड भी होता है। तो इसको मैं लिख सकता हूँ के जी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक, is equal to ये जो हमें कैलकुलेट करना है ये एन टू ले लो, ठीक। और डाइन, डाइन की सी जी एस यूनिट होती है, डाइन सी जी एस यूनिट में है ना फोर्स के, और उसकी सी जी एस यूनिट ये भी होती है, तो ये हो जाएगा gram centimetre per second square, ठीक है। I hope इतना समझ में आया होगा। अब देखो हमें करना क्या है, हमें एन टू निकालना है, ठीक है। अच्छा एन टू है क्या, एन टू एक नंबर आएगा जो भी आएगा, ठीक। तो एन टू निकालने के लिए इसको यहाँ लाना पड़ेगा, ये तो मैथ्स ही कहती है, तो ये हो जाएगा one K G metre per second square divide by gram centimetre per second square, ऐसा करके हम लिख सकते हैं। ये आ गया हमारा एन टू। अब देखो एन टू क्योंकि एक नंबर है और यहाँ पर भी हमें एक नंबर ही मिलना चाहिए, मतलब ये सारी चीज़ें एक दूसरे से कैंसिल होनी चाहिए, लेकिन ये अभी तो कैंसिल हो नहीं रही, तो चलो इसको कैंसिल करते हैं। हम जानते हैं कि वन के जी में, वन के जी में थाउजेंड ग्राम होते हैं, ठीक है। तो इसको हम ऐसे भी लिख, लिख सकते हैं टेन की पावर थ्री ग्राम, ठीक। वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो हम इसको भी लिख सकते हैं टेन की पावर टू सेंटीमीटर, ठीक। तो क्या मैं ऊपर वाली चीज़ को ऐसे लिख सकता हूँ? देखो इस चीज़ को मैं अब ऐसे लिख रहा हूँ, वन के जी की जगह के जी बाय ग्राम, ठीक, इन सब की पावर देख लो वन है, मीटर सेंटीमीटर इसकी भी पावर देखो वन है, ठीक, और सेकंड डिवाइड बाय सेकंड इसकी पावर कितनी है माइनस टू, ठीक, एन टू। चलो अब आगे ऐसे लिखेंगे वन के जी को हम ऐसे लिखेंगे टेन की पावर थ्री ग्राम, ग्राम, ठीक, इसको हटा देना, ग्राम ऐसे डिनोट करते हैं। मीटर, मीटर को टेन की पावर टू सेंटीमीटर, और नीचे तो सेंटीमीटर है ही, ठीक, इसकी पावर वन है और इसकी भी पावर वन है, देखो वन है और ये वन है, ठीक है। अब सेकंड को सेकंड से काट दो तो इसकी पावर क्या आ जाएगी। अच्छा जब भी ऐसा मिले ना तो क्या करना, पहले पावर पॉजिटिव कर लेना। पॉजिटिव पावर कैसे करते हैं, रिवर्स करके। तो अगर आप इसको रिवर्स भी कर दोगे तो भी यही रहेगा, तो second divide by second square, ठीक, एन टू। तो अब बताओ ये क्या हो गया, वन टेन की पावर थ्री, ग्राम से ग्राम क्या हो जाएगा कैंसिल, तो टेन की पावर थ्री इसकी पावर वन, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कैंसिल, टेन की पावर टू इसकी पावर वन, ठीक, सेकंड से सेकंड कैंसिल, तो ये आ गया वन, इसकी पावर टू एन टू। अब जल्दी बता दो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, ये आएगा वन इंटू टेन की पावर थ्री इंटू टेन की power two into one N two. तो बताओ एन टू यहाँ से क्या लिख सकता हूँ, टेन की पावर फाइव, ठीक। तो यहाँ पर ये जो हमने क्वेश्चन मार्क डाला था इसकी जगह क्या आ जाएगा, इसकी जगह हम ऐसे लिख सकते हैं, देखो हम हमने यही तो करा था, one newton how many dyne, ठीक। अब एन टू हम कैलकुलेट कर चुके हैं, तो ये क्या आ जाएगा, वन न्यूटन में टेन की पावर फाइव डाइन होते हैं। ये देखो, तो हमने कन्वर्ट कर दिया। ऐसे क्वेश्चन आते हैं इसमें, ठीक। चलो एक दो क्वेश्चन और करते हैं, एक एनर्जी के ऊपर क्वेश्चन करते हैं, ठीक। चलो एक क्वेश्चन एनर्जी के ऊपर हो जाए। क्वेश्चन आएगा, how many erg is there in one joule, एक जूल में कितने अर्ज, अर्ज होते हैं। तो सॉल्यूशन देख लो, बहुत इजी है, कैसे करना है। तो वन जूल में आपको पता लगाना है कितने अर्ज होते हैं, कितने अर्ज होते हैं, ठीक, ई आर जी है ये। तो सबसे पहले तो देखो जूल होती क्या है, एनर्जी होती है ना, अब एनर्जी की यूनिट याद करो कैसे ड्राइव करी थी, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट करके, है ना, वो आ रही थी K G metre square per second square, ठीक है। अच्छा ये किसमें आ रही थी, ये आ रही है एसआई में, ठीक, ये एसआई सिस्टम में था। और अगर इसको सीजीएस सिस्टम में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, gram centimetre square per second square, ये हो गया इसका सीजीएस वर्जन, ठीक। अच्छा हमें जूल को अर्ज में लाना है, तो क्या मैं ऊपर वाली चीज़ को ऐसे लिख सकता हूँ, इसको देखो वन जूल, ठीक, एन टू और ये अर्ज, ई लिखा नहीं जा रहा है यहाँ पर, ठीक है, तो समझ जाना ये ई आर जी है। तो वन जूल, और जूल की जगह हम यूनिट लिख चुके हैं उसकी कितनी होती है, K G metre square per second square, ठीक। एन टू अर्ज कितना होगा, gram centimetre square per second square, ठीक। एन टू निकालना है तो एन टू निकालना है तो ये सारी चीज़ें इसके नीचे आ जाएंगी, तो ये क्या ऐसे नहीं हो जाएगा, one K G metre square per second square, ठीक, divide by gram centimetre square per second square. So N two will be one K G by gram, इसकी पावर वन, मीटर बाय सेंटीमीटर, इसकी पावर टू है देखो इस बार, ठीक, और सेकंड माइनस सेकंड, इन दोनों की पावर माइनस टू है, ठीक। अच्छा एन टू क्या है, एक नंबर है, और नंबर में सिर्फ नंबर दिखने चाहिए, मतलब ये सारी चीज़ें एक दूसरे से कैंसिल हो जानी चाहिए। तो कैसे कैंसिल होगी, मैंने बताया था, देखो कैसे कैंसिल करेंगे। एन टू वन के जी की जगह क्या रखेंगे, टेन की पावर थ्री ग्राम, ठीक, और ये ग्राम। मीटर की जगह क्या रखेंगे, टेन की power two centimetre divide by centimetre, इसकी पावर टू, और सेकंड और सेकंड, देखो इसको पलटेंगे ना, पावर हमेशा प्लस में होनी चाहिए, तो इसको पलट दो ताकि इसकी पावर पॉजिटिव हो जाए। तो पलटेंगे भी तो कोई असर नहीं पड़ेगा, है ना, आपको यहाँ तो नहीं दिखेगा लेकिन दूसरे डेरिवेशन में दिखेगा। सो अब बताओ क्या हो जाएगा, ये ये ग्राम से ग्राम कैंसिल हो गया, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर, सेकंड से सेकंड, तो कितना बचा वन इंटू टेन की पावर थ्री और इसकी पावर वन, टेन की पावर टू और इसकी पावर टू इंटू वन, ठीक। तो ये क्या हो गया, वन इंटू टेन की पावर थ्री और ये हो जाएगा टेन की पावर फोर इंटू वन, तो अब क्या बचेगा, ये टेन की पावर सेवन, ठीक, ये हमारा हो गया एन टू। बताओ यहाँ तक कोई डाउट? तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, हमें यही तो निकालना था, वन जूल में कितने अर्ज हो रहे थे, तो इसका आंसर आएगा one joule is equal to N two की वैल्यू आप निकाल चुके हो, टेन की power seven E R G, ऐसा करके। I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा, ठीक। एक थोड़ा इससे कॉम्प्लिकेटेड कर लेते हैं, ठीक है, इससे थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ में जाते हैं थोड़ा, तो चलो देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री इसी के ऊपर, ठीक है, कुछ इस तरीके से दे रखा है, आपको दिखाता हूँ अभी। तो क्वेश्चन है six point six seven into ten की power minus eight dyne centimetre square per gram square, ठीक, ये गिवन है। अब डेफिनेटली अगर ये चीज़ गिवन है तो ये सी जी एस सिस्टम में गिवन होगी, ठीक। आपको बताना है इसमें कितने newton metre square per K G square ये होगा, मतलब आपको एन टू की वैल्यू यहाँ कैलकुलेट करनी है, ठीक। अच्छा, ये किसकी वैल्यू गिवन है, ये जी की वैल्यू गिवन है। देखो हम ये पढ़ते हैं ना, F is equal to G M one M two by R square करके, ठीक है, ऐसा कुछ पढ़ते हैं हम। तो वहाँ पर जो जी की वैल्यू है ना वो इतनी दे रखी है, और ये, ये सी जी एस में गिवन है, हमें किसमें निकालनी है, हमें निकालनी है एस आई में। तो बस कुछ नहीं करेंगे, यहीं से आगे बढ़ा देंगे। देखो इसको कैसे करेंगे, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन ये सॉल्यूशन है, ठीक, six point six seven to ten की power minus eight dyne centimetre square per gram square, इसमें हमें newton metre square per K G square में निकालना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एन टू निकालना है, तो ये सारी चीज़ यहाँ लाएंगे, तो एन टू की वैल्यू हो जाएगी six point six seven ten की पावर माइनस एट, ठीक है, dyne centimetre square per gram square divide by newton metre square per K G square, ठीक है। तो हम इसको अब कैसे लिखेंगे, हम इसको अब लिख सकते हैं six point six seven ten की power minus eight dyne divide by newton, इसकी पावर वन है यहाँ पर, सेंटीमीटर बाय मीटर इसकी पावर टू है, और ग्राम बाय के जी इसकी पावर माइनस टू है, ठीक है। अब जब भी न्यूमेरिकल पार्ट निकालते हैं तो उसमें सिर्फ नंबर होना चाहिए, तो इसको कैंसिल करना है। हमने पढ़ा है कि एक न्यूटन में बताओ कितने डाइन होते हैं, अभी तो कैलकुलेट करा था हमने, तो एक न्यूटन में how many dynes, Where is the page हाँ ये देखो। देखो वन न्यूटन में टेन की पावर फाइव डाइन थे तो वन न्यूटन में टेन की पावर फाइव डाइन। ठीक, किसी को किसी से भी काटो। तो अब देखो, इसी चीज़ को मैं ऐसे लिख सकता हूँ N two six point six seven ten की पावर माइनस एट ठीक, डाइन को ऐसे ही रहने दो। न्यूटन, एक न्यूटन किसके इक्वल है? टेन की पावर फाइव डाइन। तो ये देखो, ये मैंने इसको इसमें लिख दिया ऐसे। न्यूटन को मैंने डाइन में लिख दिया ताकि डाइन से डाइन कैंसिल हो जाए। ठीक, सेंटीमीटर अच्छा मीटर है तो क्या करोगे? इसको टेन की पावर टू क्या लिख सकते हैं? सेंटीमीटर, इसकी पावर हो गई टू। ठीक, ग्राम, केजी को ग्राम में ले जाओ तो टेन की पावर थ्री ग्राम होता है। ठीक, इसकी पावर कितनी हो गई? माइनस टू, राइट। ठीक है, डाइन से डाइन कैंसिल कर दो, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर, ग्राम से ग्राम। तो अब हमारे पास क्या चीज़ बची? Six point six seven ten की पावर माइनस एट, ठीक, वन अपॉइंट टेन की पावर फाइव, इसकी पूरे की पावर कितनी थी? वन। वन अपॉइंट टेन की पावर टू, इस पूरे की पावर कितनी थी? टू। और मैंने आपको बताया था कि किसी की भी पावर माइनस में नहीं रहनी चाहिए, मतलब वो पलट जाएगी चीज़। ठीक, तो ये वन अपॉइंट टेन की पावर थ्री है, तो ये टेन की पावर थ्री टू, देखो जब इसको पलटेंगे तो पावर प्लस हो जाएगी। ठीक है, तो अब बताओ ये कितना बचा? Six point six seven ten की पावर माइनस एट, टेन की पावर फाइव इंटू टेन की पावर फोर इंटू टेन की पावर सिक्स। ठीक है, तो अब बताओ ये कितना बचेगा? Six point six seven ten की पावर माइनस एट, ये दोनों मिला के टेन की पावर नाइन हो जाएंगे। ठीक, और ऊपर जाके क्या हो जाएगा? टेन की पावर माइनस नाइन और टेन की पावर सिक्स। अब इन दोनों को भी सॉल्व कर लेंगे तो टेन की पावर माइनस एट और ये माइनस नाइन और प्लस सिक्स, टेन की पावर माइनस थ्री, तो बताओ ये कितना हो जाएगा? Six point six seven ten की पावर माइनस इलेवन। ठीक, इतना क्या? इतना न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर। और I hope आपने इतनी ही वैल्यू पढ़ी होगी इसकी एसआई में। एसआई में जी की वैल्यू इतनी तो होती है। तो ये था हमारा कन्वर्जन, जो हमने कन्वर्ट करना सीखा है वन सिस्टम से अनदर सिस्टम में। ठीक है, अब हम नेक्स्ट करेंगे कि कैसे करेक्टनेस चेक करी जाए एक फॉर्मूले की अगर गिवन है तो, on the basis of dimension and units. Okay, ठीक है, तो नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। चलो एक और हो गया, कितनी देर का था ये?